Hello friends, welcome to PCS champions. Friends, यह bihar ssc cgl EXAMINATION 2022 से संबंधित practice set सीरीज है, जो सचिवालय सहायक भर्ती के लिए टोटल 75 जीके जीएस और करंट अफेयर्स क्वेश्चन का इसमें डिस्कशन किया जाएगा। यह practice set 17 है। अगर अभी तक आपने 1 से 16 सेट नहीं देखे हैं तो उसे प्ले लिस्ट में जाकर देख लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो उच्च न्यायालय के यानी कि हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राष्ट्रपति। वहीं बात करें भारतीय संविधान के अनुच्छेद 214 से 232 की, तो यह उच्च न्यायालय से संबंधित है, इसे ध्यान में रखिएगा। और भारत में सबसे बड़ा उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट इलाहाबाद उच्च न्यायालय है। नेक्स्ट है, मनसबदारी प्रणाली किसने आरंभ की थी? तो मनसबदारी प्रणाली अकबर ने 1574 ईस्वी में प्रारंभ की थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अकबर। नेक्स्ट है, खुले बाजार के संचालन क्या संकेत करते हैं? तो भारतीय रिजर्व बैंकों द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों की खरीद और बिक्री खुले बाजार के संचालन की ओर संकेत करता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने और कब पहली बार अशोक के शिलालेखों का अर्थ स्पष्ट किया था? तो अशोक के शिलालेखों का अर्थ सबसे प्रथम जेम्स प्रिंसेप ने 1837 ईस्वी में किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 1837, जेम्स प्रिंसेप। और वहीं बात करें अशोक की, तो अशोक भारत में सर्वप्रथम शिलालेख उत्कीर्ण करने की शुरुआत की। नेक्स्ट है, सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पक्षी जो तेज गति से दौड़ सकता है वह है? तो सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पक्षी शुतुरमुर्ग पक्षी है जो तेज गति से दौड़ सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शुतुरमुर्ग। बात करें शुतुरमुर्ग की, तो यह अब केवल अफ्रीका का एक बड़ा उड़ान रहित पक्षी है, यानी यह अफ्रीका में पाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत में कौन सी खाद्य फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काटी जाती है? तो भारत में खाद्य फसल गेहूं जो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काटी जाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गेहूं। और गेहूं करें नारियल की, तो भारत में नारियल का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य केरल है। वहीं कॉफ़ी का उत्पादन सर्वाधिक कर्नाटक में होता है और चावल का उत्पादन सर्वाधिक पश्चिम बंगाल में होता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 2 अक्टूबर। 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्मदिन है, इसे भी ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट है, पटना जिले में स्थित नखास पिंड का संबंध है। तो पटना जिले में स्थित नखास पिंड का संबंध सविनय अवज्ञा आंदोलन से है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सविनय अवज्ञा आंदोलन। बात करें इस आंदोलन की तो सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 में महात्मा गांधी जी द्वारा शुरू किया गया था। वहीं भारत छोड़ो आंदोलन यह 1942 ईस्वी में शुरू किया गया था और असहयोग आंदोलन यह 1 अगस्त 1920 ईस्वी को शुरू किया गया था। इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ पर हुआ है? तो भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग संविधान में कहीं नहीं हुआ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बात करें भारतीय संविधान के अनुच्छेद फर्स्ट की, तो इसमें लिखा है भारत राज्यों का संघ है। नेक्स्ट है, वर्तमान में सॉरी भारत में वर्तमान में कुल ब्लू फ्लैग प्रमाणित समुद्र तट की संख्या कितनी है? और यह पूछा जा रहा है सितंबर 2021 तक। तो इस तक भारत में ब्लू फ्लैग प्रमाणित समुद्र तट की संख्या 10 थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाबूजी के उपनाम से किन्हें याद किया जाता है? तो बाबूजी के उपनाम से जगजीवन राम को जाना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जगजीवन राम। और सबसे लंबी अवधि तक केंद्रीय मंत्री रहने का रिकॉर्ड जगजीवन राम को ही है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, संविधान का कौन सा संशोधन राजनीतिक दल बदल से संबंधित है? तो संविधान का बावनवां संशोधन या राजनीतिक दल बदल से संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और इसी संशोधन में दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया जो दल बदल कानून से संबंधित है, दसवीं अनुसूची। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पंचायती राज से संबंधित है? तो पंचायती राज या बलवंत राय मेहता समिति का संबंधित है, बलवंत राय मेहता समिति। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बलवंत राय मेहता समिति का गठन उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में किया गया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, कौन विदेशी आक्रमणकारी कोहिनूर हीरा या मयूर सिंहासन को लूटकर अपने साथ स्वदेश ले गया? तो ईरान के सम्राट नादिर शाह ने कोहिनूर हीरा और मयूर सिंहासन को लूटकर अपने साथ ले गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नादिर शाह। नादिर शाह ने भारत में सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में आक्रमण किया था। उस समय भारत यानी कि दिल्ली सल्तनत का शासक मोहम्मद शाह था और नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन भी कहा जाता है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, किस भारतीय मूल की महिला को आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है? तो आईएमएफ का deputy managing director Gita Gopinath को नियुक्त किया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से वह कौन सा वन्यजीव अभयारण्य है जहां गैंडा के संरक्षण की परियोजना चल रही है? तो काजीरंगा उद्यान एक सिंह गेंडा वाला के लिए प्रसिद्ध है, इसके इससे ध्यान में रखिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी काजीरंगा, जो असम में है। वहीं बात करें गिर राष्ट्रीय उद्यान की, तो यह गुजरात राज्य में है, जो शेर के लिए प्रसिद्ध है। और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करो तो यह केरल में है, जो हाथी के आवास के लिए प्रसिद्ध है। और बांदीपुर नेशनल पार्क यह कर्नाटक में है, जो बाघ के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, किसी संस्था की लाभप्रदता निर्भर करती है। तो किसी संस्था की लाभप्रदता न्यास के संसाधन की गति पर निर्भर करती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, न्यास के संसाधन की गति पर निर्भर करती है। न्यास परिषद की विचारधारा महात्मा गांधी द्वारा दिया गया है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। न्यास परिषद की विचारधारा महात्मा गांधी द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट है, विशुद्ध रूप से संगमरमर का गुंबद इनमें से किस मुगल इमारत में सबसे पहले देखा गया? तो विशुद्ध रूप से संगमरमर का गुंबद सबसे पहले एतमादुद्दौला के मकबरा में देखा गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एतमाद दौला का मकबरा। और इनका एतमादुद्दौला का मूल नाम गियास बेग था, इसे ध्यान में रखिएगा। इनका मूल नाम गियास बेग था, जो नूरजहां के पिता थे और नूरजहां ने ही इनके लिए यह मकबरा बनवाई थी। नेक्स्ट है, किस संसाधन से सॉरी किस संस्थान ने दुनिया का पहला वन्य जीव संरक्षण बॉन्ड जारी किया है? तो पहला वन जीव संरक्षण बॉन्ड या विश्व बैंक के द्वारा जारी किया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, विश्व बैंक। नेक्स्ट है, हिमनद का पिघलना सागर का जल स्तर बढ़ने से जुड़ी हुई एक समान घटना है। हिमनद से जुड़ी यह घटना अधिकतर पाए जाते हैं। तो उत्तरी ध्रुव में अधिकतर हिमनद पाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तरी ध्रुव में। और विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर अंटार्कटिका में लैम्बर्ट ग्लेशियर है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? तो सांची का स्तूप मौर्य शासक अशोक ने बनवाया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अशोक। और सांची का स्तूप यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिला में स्थित है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना कहाँ की गई है? तो डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना पटना में की गई है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पटना। वहीं डॉल्फिन प्रजनन केंद्र बिहार के भागलपुर में स्थित है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और प्रत्येक वर्ष पाँच अक्टूबर को डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है?
तो नागा अर्जुन सागर बांध यह कृष्णा नदी पर आंध्र प्रदेश राज्य में बना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कृष्णा नदी, आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? तो शिक्षा का अधिकार या मूल अधिकार था, भाषण का अधिकार यह भी मूल अधिकार है, जीवन का अधिकार यह भी मूल अधिकार है, सूचना का अधिकार यह मूल अधिकार नहीं है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 ईस्वी में लाया गया था, इसे ध्यान में रखिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से 35 तक मौलिक अधिकारों का वर्णन है, इसे ध्यान में रखिएगा। भाग तीन के अनुच्छेद 12 से 35 तक। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का अभिरक्षक कौन है? तो भारतीय संविधान का अभिरक्षक भारत का मुख्य न्यायाधीश होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत का मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है, ग्रीन पार्क स्टेडियम है। तो ग्रीन पार्क स्टेडियम यह क्रिकेट का स्टेडियम है जो कानपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कानपुर। नेक्स्ट है, रॉलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया गया था? तो रॉलेट एक्ट 1919 लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में लगाया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड चेम्सफोर्ड। और रॉलेट एक्ट की बात करें तो इसे बिना वकील, बिना अपील और बिना दलील का कानून कहा गया है और इसे काला कानून भी कहा गया है। नेक्स्ट है, मानव पर्यावरण सम्मेलन 1972 हुआ था। तो मानव पर्यावरण सम्मेलन 1972 में स्टॉकहोम में हुआ था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्टॉकहोम। नेक्स्ट है, स्वर्ण मुख्यतः संबंधित होता है। तो स्वर्ण मुख्यतः अंतर्राष्ट्रीय बाजार से संबंधित होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अंतर्राष्ट्रीय बाजार से। और सबसे अधिक संरक्षित सोना का भंडार यूएसए में है, यानी कि अमेरिका में सबसे अधिक सोना का भंडार संरक्षित है। और सबसे बड़ा सोना का उत्पादक देश चाइना है, चीन सबसे बड़ा सोना का उत्पादक देश है। और भारत सबसे बड़ा सोना का घरेलू उपभोक्ता देश है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, द्विपक्षीय एकाधिकार किस बाजार स्थिति को दर्शाता है? तो द्विपक्षीय एकाधिकार बाजार यह एक विक्रेता और एक क्रेता स्थिति को दर्शाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक विक्रेता और एक क्रेता। नेक्स्ट है, बाजार का नियम किस अर्थशास्त्री ने दिया? तो बाजार का नियम जेबी से ने दिया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जेबी से। जेबी से के बाजार के नियम के अनुसार पूर्ति अपनी मांग का स्वयं निर्माण करती है। नेक्स्ट है, भारत की संविधान सभा किसके प्रस्ताव पर बनाई गई थी? तो भारत की संविधान सभा कैबिनेट मिशन के अनुशंसा पर बनाई गई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कैबिनेट मिशन। बात करें कैबिनेट मिशन की, तो कैबिनेट मिशन का आगमन 24 मार्च 1946 ईस्वी को हुआ था, यानी 24 मार्च 1946 ईस्वी को कैबिनेट मिशन भारत आया था और कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष सर पैथिक लॉरेंस थे। नेक्स्ट है, राज्य का अनिवार्य तत्व निम्न में से कौन सा है? तो राज्य का, राज्य के चार अनिवार्य तत्व है, जनसंख्या, जनसंख्या, राज्य क्षेत्र, सरकार एवं प्रभुसत्ता या संप्रभुसत्ता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी जनजाति ताना भगत आंदोलन के साथ जुड़ी हुई है? तो ताना भगत आंदोलन उरांव जनजाति से जुड़ी हुई है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उरांव जनजाति। ताना भगत आंदोलन यह 1914 से 1920 ईस्वी के बीच हुआ था, जो छोटा नागपुर इलाके में उरांव जनजाति द्वारा किया गया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, नौजवान भारत सभा किसने स्थापित की थी? तो नौजवान भारत सभा सरदार भगत सिंह ने स्थापित किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सरदार भगत सिंह। और इस सभा की स्थापना उन्नीस सौ मार्च 1926 ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट है, बुद्ध धर्म और संघ मिलकर कहलाते हैं। तो बुद्ध धर्म और संघ मिलकर त्रिरत्न कहलाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, त्रिरत्न। बौद्ध धर्म के सबसे प्राचीन ग्रंथ त्रिपिटक है, इसे ध्यान में रखिएगा। त्रिपिटक बौद्ध धर्म का ग्रंथ धर्म का सबसे प्राचीन ग्रंथ है और इसमें विनय पिटक, सुत्त पिटक एवं अभिधम्म पिटक शामिल है। नेक्स्ट है, लिच्छवी दौहित्री किसे कहते हैं? तो समुद्रगुप्त को लिच्छवी दौहित्री कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त ने अपने सिक्का पर लिच्छवी दौहित्री अंकित करवाया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और इसे लिच्छवी दौहित्री कहने का कारण है कि समुद्रगुप्त की माँ लिच्छवी की राजकुमारी थी। नेक्स्ट है, किस पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा की रानी कहते हैं? तो सतपुड़ा की रानी या पंचमढ़ी पर्वतीय स्थल को कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पंचमढ़ी। और यह पंचमढ़ी मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में अवस्थित है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, कौन सी राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कलकत्ता को मथुरा और वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है? तो एन एच टू दिल्ली से कोलकाता को जोड़ता है। इसका राइट आंसर होगा option B, N H two. Next है, निम्नलिखित में से किस तिथि को राज्य सरकार द्वारा मेघा दिवस मनाने का निर्णय लिया गया है? तो 3 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के जन्मदिन को सरकार मेघा दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 3 दिसंबर। नेक्स्ट है, अजंता कलाकृतियाँ किससे संबंधित है? तो अजंता कलाकृतियाँ गुप्त काल से संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गुप्त काल। नेक्स्ट है, और अजंता कला अजंता की गुफा को उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया, इसे भी ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट है, ग्यारह सौ ईस्वी में निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखता है वह कौन सा है? तो यह मंदिर त्रिभुवनेश्वर लिंगराज मंदिर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी ठंडी महासागरीय धारा नहीं है? तो इसमें कैलिफोर्निया, आयोसियो और कनाडा यह ठंडी महासागरीय जलधारा है। क्यूरोसिया यह ठंडी महासागरीय धारा नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने सबसे अधिक वनडे जीत दर्ज करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो सबसे अधिक वनडे जीत दर्ज करने का विश्व रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया देश की महिला क्रिकेट टीम ने बनाया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस देश को 2026 शीतकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी के लिए चुना गया है? तो 2026 शीतकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी इटली द्वारा किया जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और वहीं 2026 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन फ्रांस में किया जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सभी तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया? तो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले यह थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और गांधी जी केवल द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। नेक्स्ट है, भारत का पहला परमाणु अनुसंधान रिएक्टर कौन सा है? तो भारत का पहला परमाणु अनुसंधान रिएक्टर अप्सरा था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में जल संरक्षण के प्रयासों हेतु किस राज्य को प्रथम पुरस्कार दिया गया है? तो राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में जल संरक्षण के प्रयासों हेतु प्रथम पुरस्कार उत्तर प्रदेश को और दूसरा पुरस्कार राजस्थान को दिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, Uttar Pradesh. Next है, दुबई में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव में स्वर्ण पदक विजेता या सुमित भाले बने हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सुमित भाले। नेक्स्ट है, टाइम पत्रिका ने पर्सन ऑफ द ईयर 2021 किसे घोषित किया है? तो टाइम पत्रिका द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर 2021 एलन मस्क को घोषित किया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Elon Musk. Next है, एक सौ बावन डिग्री फारेनहाइट खाली स्थान डिग्री सेल्सियस के बराबर होता है। तो फारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस के बीच एक संबंध होता है सी बटा सौ बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा एक सौ अस्सी। इसी समीकरण से यहाँ सी का मान निकालेंगे तो यह मिल जाएगा छियासठ दशमलव छः सात डिग्री सेल्सियस। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। यह फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, पौधे के किस भाग को केसर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? तो पौधे के वर्तिका या वर्तिकाग्र को केसर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और भारत में सबसे अधिक केसर का उत्पादन जम्मू कश्मीर में किया जाता है और विश्व में सबसे अधिक केसर का उत्पादक ईरान में किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे सशक्त स्कंदक है? तो सबसे सशक्त स्कंदक एल्युमिनियम क्लोराइड है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B aluminium chloride. Next है, पंद्रह ओम का प्रभावी प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए आर ओम और बीस ओम के दो प्रतिरोधी को समानांतर क्रम में जोड़ा गया है। आर ओम का मान ज्ञात करें। तो पर, प्रभावी प्रतिरोध के लिए फॉर्मूला होता है वन बराबर आर वन बटा आर बराबर वन बटा आर वन प्लस वन बटा are to. तो इस फार्मूला के हिसाब से वैल्यू पुट करने पर पुट करेंगे तो यह हो जाएगा वन बटा पंद्रह बराबर वन बटा आर वन प्लस वन बटा बीस। तो यहाँ वन बटा आर वन बराबर हो जाएगा वन बटा पंद्रह माइनस वन बटा बीस। तो यहाँ से आर वन बराबर मिल जाएगा साठ ओम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी साठ ओम। यहाँ पे एक फार्मूला याद रखना है, वन बटा आर आर बराबर वन बटा आर वन प्लस वन बटा are to. इस फार्मूला को ध्यान रखना है, यह प्रभावी प्रतिरोध के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से अधिक द्रव्यमान किसका है? तो इसमें से सबसे अधिक द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन का है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूट्रॉन। नेक्स्ट है, जल का घनत्व एक ग्राम पर सीसी है, यह बिल्कुल सही है। तो जल का घनत्व सबसे अधिक यह चार डिग्री सेल्सियस पर होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चार डिग्री सेल्सियस। और चार डिग्री सेल्सियस पर जल का आयतन सबसे न्यूनतम होता है। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में परिवर्तन निहित है। तो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में। नेक्स्ट है, डिटॉल में मौजूद प्रतिरोधी यौगिक है। तो डिटॉल में मौजूद प्रतिरोधी यौगिक एनरोलॉक्सीलोन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एनलोरॉक्सीलेनोन। नेक्स्ट है, बुद्धि का केंद्र स्थित है। तो बुद्धि का केंद्र या प्रमस्तिष्क में स्थित होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रमस्तिष्क। और स्मरण शक्ति का केंद्र भी प्रमस्तिष्क ही है। नेक्स्ट है, वयस्क मानव में रुधिर की समान मात्रा होती है। तो वयस्क मानव में रुधिर की मात्रा पाँच से छः लीटर होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पाँच लीटर। और मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का लगभग सात प्रतिशत होता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, यदि अभिकारकों की कुल ऊर्जा अभिक्रिया के उत्पादन से अधिक है तो ऊष्मा मुक्त होती है और अभिक्रिया को खाली जगह अभिक्रिया कहा जाता है। तो जिस अभिक्रिया से ऊष्मा निकलती है उस अभिक्रिया को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। नेक्स्ट है, कीट विज्ञान अध्ययन है। तो कीटों के विज्ञान के अध्ययन, कीटों के अध्ययन को कीट विज्ञान या एंटोमोलॉजी कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, एक्सोबायोलॉजी एक विज्ञान है जिसका संबंध है। तो बाह्य अंतरिक्ष में जीवन का अध्ययन एक्सोबायोलॉजी विज्ञान के अंतर्गत की जाती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बाह्य अंतरिक्ष में जीवन के साथ। नेक्स्ट है, पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगीन हो जाता है? तो पीतल हाइड्रोजन सल्फाइड की मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगीन हो जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हाइड्रोजन सल्फाइड। बात करें पीतल की तो इसमें पीतल में सत्तर प्रतिशत तांबा और तीस प्रतिशत जिंक का मिश्रण होता है। नेक्स्ट है, दृष्टि के अस्थायित्व का सिद्धांत किसके पीछे का सिद्धांत है? तो दृष्टि के अस्थायित्व का सिद्धांत सिनेमा के पीछे का सिद्धांत है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, हार्मोन के रूप में कार्य करने वाले प्रोटीन का उदाहरण बताइए। तो इसमें से हार्मोन के रूप में कार्य करने वाले प्रोटीन ऑक्सीटोसिन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑक्सीटोसिन। हमारे शरीर में कुल 230 तरह के हार्मोन पाए जाते हैं जो अलग-अलग कार्यों को नियंत्रित करते हैं, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और ऑक्सीटोसिन यह दुग्ध स्राव में सहायक होता है। नेक्स्ट है, तरंग एक एक स्थान से दूसरे स्थान को गति करते समय स्थानांतरित करती है। तो ताप ऊर्जा तथा माध्यम के कण तरंग एक स्थान से दूसरे स्थान को गति करते समय स्थानांतरित करती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं? तो पारिस्थितिकी प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक पादप होते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पादप। नेक्स्ट है, प्रचार उद्देश्यों के लिए भेजे जाने वाले अवांछित इलेक्ट्रॉनिक संदेश कहलाते हैं। तो प्रचार उद्देश्यों के लिए भेजे जाने वाले अवांछित इलेक्ट्रॉनिक संदेश स्पैम कहलाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्पैम। नेक्स्ट है, ब्रेड बनाने के लिए आवश्यक घटक क्या है? तो ब्रेड बनाने के लिए आवश्यक घटक या मैदा और खमीर है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मैदा और खमीर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं? तो एड्रिनल हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, एड्रिनल। और एड्रिनल हार्मोन को लड़ो और भागो हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है और यह उत्तेजना के समय अधिक स्रावित होने लगता है। नेक्स्ट है, मलेरिया किसके द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अंतरित करता है? तो एनोफिलीज मच्छर से मलेरिया एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एनोफिलीज मच्छर। वहीं बात करें मलेरिया की, तो मलेरिया नामक रोग प्लाज्मोडियम नामक परजीवी या प्रोटोजोआ से होता है। इसे भी ध्यान में रखिएगा, मलेरिया प्लाज्मोडियम परजीवी प्रोटोजोआ से होता है। नेक्स्ट है, अमरबेल क्या है? तो अमरबेल एक प्रकार का पूर्णतवा परजीवी है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और अमरबेल स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। यह डायबिटीज, कैंसर से बचाव और हड्डियों को मजबूत करने में सहायता करता है। नेक्स्ट है, नाइट्रोजन किसका अनिवार्य घटक होता है? तो नाइट्रोजन प्रोटीन का अनिवार्य घटक होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रोटीन। बात करें प्रोटीन की तो मानव शरीर का लगभग पंद्रह प्रतिशत भाग प्रोटीन से बना होता है और प्रोटीन की कमी से शिशुओं में मरास्मस एवं क्वाशियोरकोर रोग होता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की? तो प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज मैक्सवेल ने किया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मैक्सवेल। सन अठारह सौ अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में ब्रिटिश भौतिक शास्त्री मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकीय का गणितीय सिद्धांत दिया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। जय हिंद।